लाठियों की गठरी। एक बार की बात है, एक गांव में एक बूढ़ा आदमी जो किसान था अपने तीन बेटों के साथ रहता था। वे धनी होने के लिए भाग्यशाली थे, लेकिन उनका सम्मान नहीं था क्योंकि उनके बेटे आपस में लड़ते रहते थे। एक दिन किसान ने अपने पुत्रों को बुलाया और कहा, मेरे पुत्रों, मैं बूढ़ा हो रहा हूँ। यह मेरे लिए अपने कर्तव्यों से निवृत्त होने का समय है। लेकिन ऐसा करने से पहले मेरे पास आप सभी के लिए एक प्रतियोगिता रखी गई है। विजेता को मिलेगा बड़ा इनाम। बेटों ने किसान से पूछा कि उन्हें क्या करना है। किसान ने प्रत्येक बेटे को दस लकड़ियों के तीन गट्ठर दिए और प्रत्येक लकड़ी को तोड़ने को कहा। जो उन्हें तेजी से तोड़ेगा वह विजेता होगा। यह आसान काम था। बेटों ने झटपट एक एक लाठी के दो टुकड़े कर दिए। जैसे ही उन्होंने समाप्त किया, वे फिर से लड़ने लगे। एक बेटे ने कहा, मैं जीत गया। दूसरे बेटे ने कहा, जब मैंने पहले सारी लकड़ियां तोड़ दी तो तुम कैसे जीत सकते हो? मैं जीता। दूसरे ने कहा, नहीं, मैंने पहले लकड़ियां तोड़ी, इसलिए मैं विजेता हूं। किसान ने उन्हें रुकने के लिए चिल्लाया और कहा कि प्रतियोगिता अभी खत्म नहीं हुई है और उन्हें अभी एक काम और करना है। किसान ने प्रत्येक बेटे को दस लकड़ियों की एक और गठरी थमा दी। उसने उनसे अलग अलग छड़ियों को निकाले बिना लकड़ियों के पूरे बंडल को दो भागों में तोड़ने को कहा। उन्होंने बहुत कोशिश की, लेकिन वे अपने लाठियों के गट्ठे नहीं तोड़ सके। तीनों बेटों ने शिकायत की कि लकड़ियों के गट्ठर को तोड़ना मुश्किल है, लेकिन एक एक लाठी को आसानी से तोड़ा जा सकता है। किसान ने कहा, तुम तीनों भी इन्हीं लकड़ियों की तरह हो। जब तक आप एक गठरी की तरह एक साथ रहते हैं, तब तक कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन अगर आप आपस में लड़ते रहते हैं तो आप अलग अलग लकड़ियों की तरह हैं जिन्हें आसानी से तोड़ा जा सकता है। तीनों पुत्रों को पिता की बात समझ में आ गई। कहानी की नीति। एक और एक ग्यारह। जब हम एक हैं तो हमें कोई नहीं रोक सकता।